तो भाई कितने लोग जिंदा बचे हैं अभी भी Bigg Boss 17 का सीजन देखते हुए? मतलब मुझे तो ऐसा लग नहीं रहा है कि कुछ ज्यादा लोग बचे हुए होंगे जो बिग बॉस को कंटिन्यूसली फॉलो कर रहे होंगे। हाँ, एक चीज को अगर दिमाग में रख के चले कि munawar faruqui और उसके एल लगी हुई लाइफ की जो कहानी शुरू हुई थी उसकी वजह से हो सकता है कि बहुत सारे लोग जिंदा हो गए और वापस से जाके देख रहे हो। सो बंदा हाजिर है और आज इस वीडियो में बात होगी कि who will be the top three in Bigg Boss 17 और क्या लगता है कि बिग बॉस का जो विनर है वो कौन होने वाला है, मेरी प्रिडिक्शन क्या है और उसके पीछे का रीजन क्या है, ये सारी चीज बताऊंगा। आप भी अपने विचार जो है यार कमेंट करके जरूर बताना। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन चैनल पे अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल का बटन दबा लो और वीडियो को एंड तक जरूर देखना। तो जैसे हम सबको पहले से पता है कि बिग बॉस ने पहले कह दिया कि मैं बायस्ड हूँ और मैं वो सारी चीजें करूंगा जो कि आपको अच्छा नहीं लगेगा और मैं वो सारी चीजें बार बार करूंगा, अपना फेवरेटिज्म दिखाऊंगा, अपना बायसनेस दिखाऊंगा और आज मैं बदल करके दिखाऊंगा कि भाई बायस्ड होना और डंके की चोट पे दिमाग मतलब पक गया भाई रोज के रोज सेम गाने सुन सुन करके, और उसके बाद से जो चलता हुआ आता है पिछले 16 साल में कौन सा ऐसा इतिहास गढ़ दिया इन्होंने कि बायसनेस नहीं दिखाया हो। हाँ, वो बात अलग है कि मेन जब टाइम आता है, मतलब जिस दिन विनर घोषित करने की बारी आती है, वहां पे पासा कभी भी पलट जाता है। तो इस सीजन में मेरे हिसाब से क्या लगता है, देखो अभी छह जन घर के अंदर में है, vicky jain, अरुण भाई है जो अपने बैगन वाले भाई, munawar faruqui है, मनारा चोपड़ा है, इसको हांडा बोलना चाहिए, बारबी हांडा। और इस, इस सीजन के अंदर में खुद, खुद लोगों ने बोला है बारबी हांडा, और उस चीज को जब किसी और ने बोला था, किसी और ने कुछ कह दिया था, तो भाई उसके ऊपर में तो बवाल मचा दिया था। तो ठीक है, इसके बाद से बचते हैं अपनी ankita lokhande और abhishek kumar. देखो ऑनेस्टली अगर मैं बताऊं तो जीतने लायक अगर मुझे कोई लगता है तो वो है abhishek kumar. बहुत अच्छा ग्रोथ दिखा है, बंदा आया था पागल बन के, जा रहा है एकदम सीधा इंसान बन के। बहुत सारी चीजों से वो सीखा है कि क्या चीज उसको लाइफ में नहीं करनी चाहिए और किस चीज की वजह से वो बंदा नेगेटिव दिखेगा। तो मोस्ट डिजर्विंग जो आता है ना एक पिछले सीजन ओटीटी से जो आया ये डायलॉग, वो मुझे लगता है कि abhishek kumar है। जहां तक की बात munawar faruqui की है, बार बार मीडिया पर्सन वालों ने बहुत कड़वे तरीके से बात किया है, जितने भी मीडिया वाले आए थे, लेकिन उनकी बातें जो थी ना वो कहीं ना कहीं सही थी। मैं munawar faruqui का देखा जाए तो बहुत अच्छा वाला फैन हूँ कह सकते हो, क्योंकि मुझे उसकी कॉमेडी बहुत अच्छी लगती है, स्टैंड अप अच्छा लगता है, मुझे रैप से कोई लेना देना नहीं है, मैंने कभी नहीं देखा, एक आध पॉडकास्ट देख लिया होगा, तो मुझे सिर्फ कॉमेडी पसंद है। इसके अलावा वो पर्सनल लाइफ में क्या करता है उस चीज में अगर वो कुछ गलत करता है तो मैं उससे इंस्पायर तो नहीं हो सकता हूँ, लेकिन फिर भी एक चीज कहना चाहूंगा कि बंदे के ऊपर में जो सवाल उठाया गया है वो सही है कि अगर ये बंदा ट्रॉफी लेके बाहर जाता है तो बाहर जो लड़के लोग हैं, बाहर में जो दुनिया है, उसको क्या एक एग्जाम्पल सेट करके देने वाले हैं कि तुम ऐसा कर लो दुनिया तुम्हें माफ कर देगी और उसके बाद से तुम्हें उतना ही प्यार मिलेगा। तो हाँ ठीक है, बीच में वो दीपिका पादुकोण की जो कॉपी है भाई, उसने तक कह दिया कि हाँ अगर लड़की करे तो वो कैरेक्टरलेस है और लड़का करे तो भाई कैसे कर लेते हो भाई, बताओ ना, मुझे भी एग्री करना पड़ रहा है, मुझे तो एग्री करना पड़ रहा है। बहुत हार्श रियलिटी है लेकिन यही सच है, मानना पड़ेगा। तो मुझे munawar faruqui तो नहीं लगता है, लेकिन बहुत स्ट्रॉन्ग सी फीलिंग आ रही है कि जितनी चीजें हो रही है, जिस तरह से उसको पेश किया जा रहा है, जिस तरह से बिग बॉस अपनी बीच बीच में मतलब दखल अंदाजी दिखाते रहते, तो उस हिसाब से मुझे ऐसा लग रहा है कि नो डाउट कि salman khan के एक हाथ में munawar faruqui तो होने वाला है, दूसरे हाथ में मुझे लगता है कि ankita lokhande। वैसे पूरे सोशल मीडिया में एक चीज बहुत ज्यादा वायरल चल रहा है कि they will be top 3 और उसका नाम ये है abhishek kumar, ankita lokhande और munawar faruqui। तो जो abhishek kumar है वो थर्ड रनर अप होने वाले हैं, सेकंड पे जो है वो ankita lokhande होगी और फर्स्ट यानी विनर जो होने वाले हैं वो है munawar faruqui। ये प्रेडिक्शन मुझे बहुत हद तक हजम होने लायक लग रहा है। आपको क्या लगता है और आप किसको साथ दे रहे हो, किसके सपोर्ट में हो, इस बारे में कमेंट करके जरूर बताना। और ज्यादा दिन नहीं बचे, पांच दिन, पांच दिन विनर इन करने वाला, पांच दिन के अंदर में रिजल्ट आने वाला है। और इस बार जो है बिग बॉस फिनाले शाम के छह से लेकर के रात के बारह बजे तक। जियो सिनेमा कितना कमाओगे यार, कितना, बस कर दो भाई, ठीक है। आप बताओ अपना टेक कमेंट सेक्शन पे लिख करके, लाइक डिसलाइक से भी बताओ कि ये वीडियो कैसा लगा है। मिलता हूँ अगले वीडियो में। अगर चैनल पे नए हो, मैं बता रहा हूँ फिर से, चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लो यार, क्या पता अपडेट आपको बहुत अच्छी वाली मिल जाए। देखो मैं ऑनेस्ट तरीके से कह रहा हूँ, मैं कोई वादा नहीं कर रहा हूँ, अगर आ गया तो बता दूंगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहो, मस्त रहो, जबरदस्त रहो।